नमस्कार दोस्तों हमें पहाडी परिवार और आज का वीडियो भी सपाई से संबंदित है तो प्लीज देखें कैसा लगा जरूर चलिए अब फटक से किचन का गाम कर लेती हूं किचन की सपाई तो वैसे रोजी होते रहती है पर लेकिन इसके अंदर और यह सब अच्छे से हो पाता है तो इसकी सपाई करनी है तो इसके सांती दिवाली की सपाई भी खतम हो जाएगी आज बहुत हो गया है तो जितने जल्दी हो सेके उतना निप्टाना है सपाई करगा उपर की सपाई अब लगवव हो चुकी है अब करते है नीची की सपाई अब मैंने बरतन छोड़ दिये हैं बरतन बार में करूंगी क्या क्या निकलता है क्या क्या है देखते हैं यहां सामान बहुत भरा पड़ा है और क्या क्या है यह तो मैं भी निखलेगा तो पता चलेगा यहां जो सामान होता है समझ में नहीं आता है कि चन्म कहां रखो तो इसी के अंदर डाल देती हूं तो यहां इसमें पहाडी दाले भी निकलंगे कुछ दाल के खाली डब्बे भ निकलंगे कुराने टीफन वगर निकलंगे बरतन निकलंगे तो यह है स्टोर तो यहां से इतना कुछ निकलता है देखते हैं कि अगर पजयते थू पहाडी की तुरे अज मिल बेर हम जम के नाचनुहां व बंद कर दे पर देशी की तुरे मिल नाचनुहां बस पहाईडी पीट मां विछा देती हूं यहां अंदर निउस्प्रेपर बहें इससे पहली बार मैंने निए विछाय तो बहुत गंदा हो रहा नीचे एक तो वाइट है तो उस दिन भी जल्दबाजी में सफाई की थी तो इसको भिछाना हो लो गई मैं पर बुर जाता है कि पचेद थू पहाडी की तुरे आज मिल बेरम जम के नाचनुहां और बंद कर दे पर देशी पीट रे मिटों नाचनुबस पहाईडी पीट मां तो कुछ सामन तो मैंने रख दिया है जो पैक था थैलियों मां उसमें कोई दिक्कत ने थी उसको थोड़ा इसमें है नीबू का अचार है अब आ रहे हैं भांग खाने वाले दिन कमी है फिर लाना पड़ेगा लेकिन है प्यार तो इनको रखते जाते हैं यह कढ़ाई बटका जॉला बनने अली डुक्के बनने अली कढ़ाई है तो इसका भी यूजी दिन भट बनते हैं उसे दिन होता है तो इसको भी मैं ही रख देती हूँ और यह थेले में टिफन वग रहे हैं जो बच्चो को कन्य पूजन में मिले हुए हैं यह काफी हो जाता है हर बार के तो यह सब मैंने इसका अंदर डाले हुए है अभी आधी अधी मैंने उपर रखे हुआ हैं तो ये बच्क सु यूज करता हैं को फिर ने में उसक लेत हैं तो इनमान भी कुछ भड़ते हैं कुछ थेले मिले मुझे हाँ वी जिन्न मैं मैंने चांवाल काज़ा भर दी आ कि अधर से इतना समान निकला हुआ था वह मैंने सब रख दिया है अब इधर की बारी है तो इधर ज़्यादा कुछ है नहीं दो कंटीनर है अटाचावल के और एक दो डब्बे और हैं बस हो गया तो यहां भी जिल्दी से कर लेती हूँ कि अंदर के सामान को तो अच्छे से रख दिया है साफ सफाई करकर की तो अब है बाहर की सफाई करने का नंबर तो बाहर भी अच्छे से साफ कर लें सब दागवाग लगे हुएं तो यह है मेरे किचन की दिवाग यह मेरी कुहु ने इसको उतना सुन्दर बनाया है तो मैंने सुचा आप लोगों के सांब्री शेयर करूं तो प्लीज बताएं कैसा लगा करके और वीडियो कैसा लगा यह भी जरूर बताएं तो अब मैं आ गई हूं मंदिर में तो अब जल्दी से पूजा कर लेती हूं काम करने के चक्कर में काफी लेट हो गया है काम करने में बहुत टाइम लगिया तो मैं जल्दी करती हूं और फिर आपसे मिलती हूं खुर देर में जनकी सफाई और पूजा वग्रा सब कर लिया मैंने अब मैं कर रही हूं नास्ता नास्ते का टाइम है तो आप लोग उसे मिलूंगी थोड़ी देर में नास्ते माज कुछ खास नहीं बना हुआ है सिंपल कोहा बनाए मैंने और इसके सब कॉफी लिए बस क्योंकि इतना टाइम नहीं था कि कुछ सच्छे से बनाओ अब मैं प्यूब को लेने जा रही हूं स्कूल में छुट्टी का टाइम हो गया है अब मैं आगे स्कूल से क्योंकि पादर में स्कूल केईगी कुछ पढ़ाया हाँ पढ़ाया हाँ पढ़ाया क्या था ठीक है इंग्लिश पढ़ा था तो इंग्लिश में मैं पढ़ा था वाथी मैंने वो यहां पर कुछ क्राफ्ट करने के लिए बैठी हुई है दिवाली का कुस क्राफ्ट बना रही है तो प्लीज आप लोग देखें इसके चैनल पर किसने क्या बनाया करके पसंद आया तो लाइक शेर सिस्क्राइब करें तो मैंने बनाया है यह जो कि बहुत सुन्दर है अपने मंद से सुन्दर है क्या बनाया जरा बताना तो यह दिया है यह बटाके है और यह दिया है और यह चूडिया है और यह बल्ब है बल्ब है और यह मिठाई है और यह बहुत सुन्दर पीओ ने तो अपने ड्राइंग क्या-क्या बनाया खुदी बता दिया था तो तब तक कुभू का भी काम हो चुपा था तो मैंने सुचा आप लोग को दिखा दूँ तो ये कुभू ने बनाया कैसा लगाई जरूर बताएं और इसी के साथ मैं अपना आज का वीडियो भी खुतम करती हूँ आप से मिलंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई वीडियो गो लाइक करें कमेंट करें सेयर करना मत भूलिएगा